DRDO Ceptem-10 fitter Turner machinist की स्पेशल क्लास में आप सभी साथियों का welcome है। साथियों, सेप्टेम 10 की इस सीरीज में डीआरडीओ एग्जाम से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को अच्छे से क्लियर किया जाएगा और आप सभी की कोई एक्स्ट्रा क्वेरी होगी तो उसका भी समाधान किया जाएगा। और फ्रेंड्स, ये सीरीज तब तक कंटिन्यू रहेगी जब तक कि आपका टेक्निकल का सिलेबस कंप्लीट ना हो जाए। और साथ ही साथ डीआरडीओ के एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है वो आपको इस क्लास के माध्यम से बता दिया जाएगा और जो भी अपडेट्स आती हैं वो आपको इस सीरीज़ में जितने भी क्लास कराए जाएंगे, कोई अपडेट आता है तो मैं क्लास के माध्यम से आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। सो गाइज, वीडियो को स्किप ना करके कंप्लीट वीडियो को ज़रूर वॉच कीजिएगा। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम फर्स्ट लेथ मशीन चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और इससे पहले जो भी आपके डीआरडीओ एग्ज़ाम से रिलेटेड जो बेसिक क्लास है उन सभी क्लास की वीडियो का लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, आप वहां से उन सभी क्लास की वीडियो को ज़रूर वॉच कीजिएगा। सो फ्रेंड, लेथ मशीन को स्टार्ट करने से पहले इससे रिलेटेड इंटरेस्टिंग पॉइंट्स को जान लेते हैं, क्योंकि क्या होता है कि पढ़ाई के साथ साथ इंटरेस्टिंग फैक्ट भी पता होने चाहिए जिससे कि पढ़ाई में इंटरेस्ट हो बना रहे। So guys, let's be started. Generally lathe machine का इन्वेंशन सन 1700 ईस्वी में चूड़ी यानी कि थ्रेड काटने वाली खराद के रूप में हुआ था। Then सन 1800 ईस्वी में यानी कि 18,000 ईस्वी में हेनरी माउट्सले, जो कि एक ब्रिटिश नागरिक था, ने थ्रेड काटने यानी कि चूड़ी काटने का मूल तरीका निकाला, जिसमें आपका लीड स्क्रू को बिना चेंज किए हुए ही स्पिंडल और लीड स्क्रू पर भिन्न भिन्न दांतों वाली गराड़ियाँ लगाकर हम 16 से 100 टीपीआई यानी कि 16 से 100 टीपीआई प्रति इंच थ्रेड काट सकते थे। बट दोस्तों, आज के मॉडर्न युग में डिफरेंट टाइप की ऑटोमेटिक मशीनें बन गई हैं, फिर भी मोस्टली क्या है, मोस्टली जो आपके जॉब हैं वो लेथ मशीन पर ही बनाए जाते हैं, क्योंकि ऐसे बहुत से कार्य हैं जो दूसरी मशीनों पर नहीं किए जाते हैं, उन्हें आसानी से लेथ मशीन पर हम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे आपका हो गया inside and outside plane turning, step turning operation, thread cutting operation, drilling operation, boring operation, reaming हो गया आपका, नर्लिंग हो गया, मिलिंग हो गया, स्पिनिंग हो गया। ये सभी हम, ये सभी ऑपरेशन हम लेथ मशीन पर आसानी से कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम लेथ मशीन के पार्ट्स को समझ लेते हैं, क्योंकि ये चीज़ें बेसिक हैं और आगे क्वेश्चंस को समझने के लिए इसके बारे में नॉलेज होना अति आवश्यक है। तो जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, लेथ मशीन के मेन पार्ट्स हो गए आपके हेड स्टॉक, आपका जो हेड स्टॉक होता है उसमें आपका लाइफ सेंटर होता है, टेल स्टॉक, टेल स्टॉक में आपका डेड सेंटर होता है। ये आगे क्वेश्चन आएगा, मैं उसमें आपको क्लियर करूंगा। टूल पोस्ट हो गया आपका, बेस हो गया, कैरेज हो गया। कैरेज जो देख रहे हैं आप गाइज, इसके मेनली तीन पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट हो गया आपका सैडल, सेकंड हो गया एप्रन एंड थर्ड हो गया आपका क्रॉस स्लाइड, लीड स्क्रू और फीड शाफ्ट। ये सभी आप जो लेथ मशीन के मेन पार्ट्स हैं इसको अच्छे से देख लीजिए, समझ लीजिए, जिससे कि क्या है कि आगे क्वेश्चन आएंगे इस फिगर से रिलेट होते हुए आएंगे, जिससे आपको क्वेश्चंस को समझने में और उसके पार्ट्स को समझने में किसी भी तरह का कोई डाउट्स ना रह जाए। सो गाइज I hope पीछे वाले सभी पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे और बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। फ्रेंड्स, वीडियो में हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा। मैं भरोसा दिलाता हूँ आज की क्लास आपके लिए बहुत ही मज़ेदार रहेगी सीखने वालों के लिए। सो, पहला क्वेश्चन है आपका कि speed lathe is used for which of the following function. Speed lathe का प्रयोग निम्न में से किस कार्य के लिए किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है आपका for metal turning, second option for metal spinning, धातु की स्पिनिंग करने के लिए, सी ऑप्शन है फॉर थ्रेड कटिंग, चूड़ी काटने के लिए, डी ऑप्शन है आपका फॉर टेपर टर्निंग। तो फ्रेंड, जो आपका स्पीड लेथ होता है, स्पीड लेथ का यूज मेटल्स की स्पिनिंग के लिए, यानी कि बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। स्पीड लेथ का प्रयोग मेटल्स की स्पिनिंग के लिए करते हैं, इसको हम और अच्छे से समझ लेते हैं। इसके अतिरिक्त जो आपका स्पीड लेथ होता है, ये मशीनें जॉब पर पॉलिशिंग करने तथा जॉब के किनारों पर सेंट्रल होल करने के लिए भी यूज की जाती हैं। और गाइस, इस मशीन में जो आपका gear box, carriage lead screw या फीड रॉड नहीं होता है, इसको आप कहीं नोट डाउन करने करते चलिए। जो आपका स्पीड लेथ होता है, स्पीड लेथ मशीन में gear box, carriage, lead screw, feed rod नहीं होता। आमतौर पर इसमें क्या होता है, इसमें बैक गियर नहीं होता। इसके स्पिंडल की जो गति होती है, स्पिंडल का जो मोशन होता है वह ट्वेल्व थाउजेंड से लेकर thirty six thousand round पर मिनट तक रखा जाता है। इस कारण इसे स्पीड लेथ भी कहते हैं। I hope question अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फ्रेंड, यदि आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हों, पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, जिससे मुझे ये लगेगा कि मैं आप सभी को जो भी कंटेंट प्रोवाइड करा रहा हूँ आप सभी को अच्छे से क्लियर हो रहे हों और अच्छे से समझ में आ रहे हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the process of making utensil on speed lathe which metal sheet is called. धातु की चादरों से स्पीड लेथ पर बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं।
स्पिनिंग हम कहते हैं मोल्डिंग या फिर कास्टिंग या थ्रेडिंग। सो गाइस, जो स्पीड लेथ होता है, स्पीड लेथ पर थिन शीट को स्पिनिंग करके बर्तन बनाने में यूज किया जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट है। थर्ड क्वेश्चन है कि bench lathe the length of the bed is. Bench lathe के बेड की लंबाई कितनी होती है? तो गाइस, जो आपका बेंच लेथ होता है उसकी जो बेड की लंबाई होती है वो बहुत ही स्मॉल साइज की होती है, जो कि 1.4 मीटर होती है, जिसे हम आसानी से बेंच या मेज पर फिट कर सकते हैं क्योंकि यह एक्यूरेट, एक्यूरेट होती है, इसलिए इसका use small and precision work के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, सभी पॉइंट्स आप नोट करते चलिएगा। जनरली इसके जो बेड की लंबाई होती है, जो लेंथ होती है, वह 14,000 यानी कि 1400 मिलीमीटर। आप इसको ज़रूर ध्यान दीजिए, यूनिट्स का भी ख्याल रखिएगा। इसमें क्या है, मीटर है, बट जो हमने अभी बताया उसकी लेंथ 1400 मिलीमीटर। यदि आपका ऑप्शन मीटर दिया रहेगा तो 1.4, और अगर कहीं ऑप्शन में मीटर ना देकर मिलीमीटर दिया जाएगा तो आपका जो बेंच, इसकी जो बेंच लेंथ की जो लेंथ होगी वह 1400 मिलीमीटर होती है। और इस मशीन पर हम अधिक से अधिक 30 एम एम डायमीटर की रॉड घुमा सकते हैं। और उस, और जो इसका स्पिंडल होता है, इसके स्पिंडल की गति वह आपकी 25 से 4000 आरपीएम तक होती है। फोर्थ क्वेश्चन है speed of tool रू-, tool room lathe spindle. Tool room में जो आपकी लेथ मशीन होती है उसकी स्पिंडल स्पीड कितनी होती है? सो गाइस, जनरली जो टूल रूम, टूल रूम में जो लेथ मशीन होता है उसके स्पिंडल की स्पीड 20 आरपीएम से लेकर 2000 आरपीएम होती है, जिसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट है। ये भी आपका क्वेश्चन गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Fourth question, sorry, fifth question है आपका कि on the lathe bed the V root is the angle. Lathe bed पर बने वी मार्गों का एंगल कितना होता है? 60 डिग्री, 90 डिग्री, 120 डिग्री, 150 डिग्री। तो जो आपका लेथ मशीन होता है, जो वी रूट बने होते हैं, उसका एंगल 90 डिग्री होता है। बोथ एंगल 90 डिग्री हो। अगर, अगर हम इसको यू ऐसे है, अगर हम इसको यहाँ पे डॉटेड कर दें तो आपका सिंगल अगर पूछा जाएगा तो वह आपका 45 डिग्री होगा। I hope question अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे। सिक्स क्वेश्चन है कि फॉलोअर स्टडी रेस्ट को फिट किया जाता है। फॉलोअर स्टडी जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, फॉलोअर स्टडी को हम कहाँ फिक्स करते हैं?
फॉलोअर स्टडी रेस्ट को हम लेथ कैरिज पर फिट करते हैं। ए ऑप्शन करेक्ट है। इसको हम ट्रैवलिंग स्टडी रेस्ट भी क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, ट्रैवलिंग स्टडी रेस्ट भी कहते हैं। इसका यूज उस टाइम किया जाता है जब हमें कोई लंबा जॉब है यानी कि लेंदी जॉब है, उसको हम एक बार साइज में सही टर्न नहीं कर सकते हैं, तब हम फॉलोअर स्टडी का यूज करके उसको सपोर्ट देकर उसको अच्छे से टर्न कर सकते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन है, the main advantage of orthogonal cutting is. Orthogonal cutting मुख्य लाभ है। A option tool life increase, tool की लाइफ बढ़ती है। B option increase load on cutting edge, cutting edge पर लोड बढ़ता है। Option C it's divides load into a large area, यह लोड को बड़े क्षेत्रफल में विभाजित करता है। Option D provides good surface finish, अच्छी सरफेस फिनिश प्राप्त करता है। सो गाइस जो आपकी आर्थोगोनल कटिंग होती है, आर्थोगोनल टर्निंग होता है, उसका आर्थोगोनल टर्निंग कम कट से फिनिश टर्निंग यानी कि कम कट से फिनिश टर्निंग की उत्तम विधि। इसमें क्या होता है, आपका जो चैटरिंग की प्रॉब्लम होती है वह बहुत कम होती है और टूल का कटिंग एज टूल एक्सिस के समानांतर होता है। और गाइज आर्थोगोनल कटिंग का मेन एडवांटेज क्या होता है, यह लोड को बड़े क्षेत्रफल में डिवाइड करता है। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है कि types of types of chips should be released at the time of turning of mild steel. Mild steel की टर्निंग के समय किस प्रकार के चिप्स निकलते हैं। सो गाइस जब हम लेथ मशीन पर माइल्ड स्टील की टर्निंग करते हैं तो उस समय लॉन्ग करली चिप्स निकलते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट। ये भी क्वेश्चन आपका कई बार रिपीट हो चुका है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि excessive overhang of the lathe cutting tool, lathe cutting tool का अत्यधिक ओवरहैंग होना। ऑप्शन ए चैटरिंग करेगा, ऑप्शन बी टूल अधिक गर्म होगा, ऑप्शन सी टूल वियर यानी कि more tool wear, option D tool top rack and front clearance increased, tool का टॉप रैंक, टॉप रैक और फ्रंट क्लियरेंस का बढ़ना। सो लेथ कटिंग टूल का अत्यधिक ओवरहैंग होने, होने पर आपका चैटरिंग होने की प्रॉब्लम अधिक होगी। ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टेंथ है कि when the job is tied on the lathe its taper is measured. जब जॉब लेथ पर बंधा हो तो उसका टेपर मापा जाता है। Option A by taper plug gauge and ring gauge, या option B by steel rule and micrometer, या option C by universal protractor, या option B by sine bar and slip gauge. So guys जब लेथ मशीन पर जॉब बंधा हो तो उसका टेपर हम vernier sorry universal bevel protractor के द्वारा मेजर करते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ क्या कह रहा है कि threads above the tail stock spindle are used. Tail stock spindle के ऊपर थ्रेड प्रयोग होती है। Option A square thread, left hand square thread, option C right hand square thread या आपकी मल्टी स्टार्ट से थ्रेड। सो गाइस, जो आपका टेल स्टॉक होता है उसके स्पिंडल के ऊपर जो थ्रेड यूज की जाती है वह आपकी left hand square thread use की जाती है। कहने का सेंस क्या है कि टेल स्टॉक स्पिंडल पर लेफ्ट हैंड थ्रेड होने का बेनिफिट यह होता है कि हैंड व्हील जो होती है, हैंड व्हील को हम जब क्लॉकवाइज मूवमेंट के साथ बैरल का आ, बैरल को हम घुमाते हैं तो यह आगे का बढ़ना सुनिश्चित होता है। इसलिए टेल स्टॉक स्पिंडल के ऊपर जो थ्रेड होती है वह लेफ्ट हैंड स्क्वायर थ्रेड होती है। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि which taper is made inside the tail stock barrel. Most important question है। टेल स्टॉक बैरल के अंदर कौन सा टेपर बना होता है? Option A Morse taper, option B Jarno taper, option C metric या ब्राउन एंड शार्प टेपर। तो टेल स्टॉक बैरल के अंदर जो टेपर यूज किया जाता है वह मोर्स टेपर यूज करते हैं। The carriage and cross slide of lathe machine receive automatic feed by which of the following mechanism. Lathe machine के कैरेज व क्रॉस स्लाइड को निम्न में से किस यंत्रावली द्वारा स्वचालित फीड प्राप्त होती है? Option A rack and gear mechanism या option B bevel gear mechanism या option C worm gear mechanism या option D ratchet and pawl mechanism. So guys, lathe machine के कैरेज व क्रॉस स्लाइड जो होता है वह आपका वॉर्म गियर मैकेनिज्म के द्वारा स्वचालित फीड प्राप्त करता है। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि the guide nut fitted with the cross feed screw of lathe machine is metal. Lathe machine के क्रॉस फीड स्क्रू के साथ लगे गाइड नट की धातु होती है। सो गाइड, जो आपका लेथ मशीन होता है उसके साथ क्रॉस फीड होता है और क्रॉस फीड स्क्रू के साथ जो गाइड नट लगा होता है वह आपका ब्रॉन्ज मेटल का बना होता है। सी ऑप्शन करेक्ट है। Which of the following is not a benefit of all geared head stock. Question को बहुत क्लियरफुल यानी कि बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि निम्न में से ऑल गियर्ड हेड स्टॉक का कौन सा लाभ नहीं है, लाभ नहीं है। Option A more speed numbers are obtained, अधिक स्पीड संख्या प्राप्त की जाती है। Option B speed conversion facility, speed बदलने में सुविधा रहती है। Option C heavy cuts can be placed on the work piece, work piece पर भारी कट लगाए जा सकते हैं। या ऑप्शन डी पावर स्लिप होती है।
तो गाइस जो आपका लेथ मशीन में ऑल गियर्ड हेड स्टॉक होता है उसका जो बेनिफिट नहीं है, एडवांटेज नहीं है, वह आपका पावर स्लिप होती है। डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 16 है कि which one of the following mechanism is used to reduce extreme spindle speed. Lathe spindle speed में अत्यधिक कमी लाने के लिए निम्न में से किस यंत्रावली का उपयोग किया जाता है? तो लेथ इस, लेथ का जो स्पिंडल स्पीड होता है उसमें कमी लाने के लिए, यानी कि रिड्यूस एक्सट्रीम स्पिंडल स्पीड, तो उसके लिए हम बैक गियर मैकेनिज्म का यूज करते हैं। बी ऑप्शन राइट है। Tumbler gear is used, tumbler gear का प्रयोग किया जाता है। Option A Norton gear box को गति प्रदान करने के लिए, to provide speed to Norton gear box. Option B to speed up the carriage, carriage को गति प्रदा-, प्रदान करने के लिए। Option C to speed up the compound slide, compound slide को गति प्रदान करने के लिए। Option D to speed up lead screw, lead screw को गति प्रदान करने के लिए। सो गाइस जो आपका टम्बलर गियर होता है, टम्बलर गियर का यूज नॉर्टन गियर बॉक्स को गति प्रदान करने के लिए यूज किया जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि एक curve groove cut on a cylindrical और कोनिकल सरफेस is called. किसी बेलनाकार या शंक्वाकार सतह पर कटे ग्रूव को कहते हैं ग्रूविंग, टेपर लेथ या थ्रेडिंग या आपका स्पिनिंग। सो किसी सिलेंड्रिकल अथवा कोनिकल सरफेस पर कटे सिलेंड्रिकल ग्रूव को हम थ्रेडिंग कहते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 19 है to, to cut the outer thread on the lathe using the hand die stock the lathe spindle is reverse one. Guys मैं क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से और आराम से रीड कर रहा हूँ जिससे आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो जाएं। यदि आप इस क्लास को बोरिंग यानी कि क्लास को देखने में बोर फील कर रहे हैं तो आप क्लास को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसे स्टूडेंट्स चाहिए जो वाकई DRDO के एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने के लिए अपने दिल से ये प्रयास कर रहे हैं कि मुझे इस बार DRDO के एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करना ही करना है और DRDO के डिपार्टमेंट में नौकरी करनी है।
तो बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। क्वेश्चन कह रहा है कि हेड स्टॉक का प्रयोग करते समय लेथ पर बाहरी चूड़ी काटने के लिए लेथ स्पिंडल को एक बार रिवर्स किया जाता है, दो टू रोटेशन, थ्री रोटेशन या हाफ रोटेशन या फोर रोटेशन। तो हेड हैंड डाई स्टॉक का प्रयोग करते समय लेथ पर हम जब एक्सटर्नल थ्रेड काटते हैं तो लेथ स्पिंडल को हम हाफ रोटेशन रिवर्स करते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, which of the following is a cutting tool which is used for both turning and facing action. निम्न में से कौन सा कटिंग टूल जिसका प्रयोग टर्निंग और फेसिंग दोनों क्रियाओं के लिए किया जाता है? तो आपका जो क्रैंक्ड टूल होता है, क्रैंक्ड कटिंग टूल का यूज टर्निंग और फेसिंग दोनों ऑपरेशन के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, the lathe cutting tools have a positive tap rack angle between zero degree to twenty degree which is mainly used for turning which of the following metals. Lathe cutting टूलों पर जीरो डिग्री से बीस डिग्री के मध्य पॉजिटिव टॉप रैक कोण रखा जाता है, जिसका मुख्य प्रयोग निम्न में से किस धातु की टर्निंग के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए एल्युमिनियम के लिए या कास्ट आयरन के लिए या माइल्ड स्टील या आपका हाई कार्बन स्टील। तो लेथ कटिंग टूलों पर जीरो डिग्री से बीस डिग्री के मध्य पॉजिटिव टॉप रैक एंगल लगता रखा जाता है, जिसका मुख्य प्रयोग एल्युमिनियम मेटल्स की टर्निंग के लिए किया जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, which of the following metals has a segment chip when turning. निम्न में से किस मेटल की टर्निंग करते समय वृत्तखंडीय चिप्स निकलते हैं? सो गाइस, जो आपका कास्ट आयरन होता है, यदि हम कास्ट आयरन की लेथ मशीन पर टर्निंग करते हैं तो टर्निंग करते समय आपका वृत्तखंडीय चिप्स यानी सेगमेंट चिप्स निकलते हैं। ए ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि compound rest slides are mostly used for. Compound rest slide का अधिकांशतः उपयोग डैश के लिए किया जाता है। जैसा कि गाइस आपने अभी पीछे फिगर में देखा होगा कि कंपाउंड रेस्ट स्लाइड, तो आपका जो कंपाउंड रेस्ट स्लाइड होता है उसका जो मोस्टली यूज होता है वह टेपर टर्निंग के लिए होता है। डी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि to perform cross slide operation, cross slide operation को परफॉर्म करने के लिए डैश होता है। तो क्रॉस स्लाइड ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए टर्निंग, ये भी आपका ऑप्शन गलत है, थ्रेड कटिंग ये भी गलत है, facing. So guys cross slide operation को परफॉर्म करने के लिए फेसिंग होता है। सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है।
कि for turning aluminium cutting speed is maintained for high speed steel tools lathe machine. Friend, ये ब्रैकेट में लेथ मशीन क्यों लिखा गया है? क्योंकि क्या होता है कि जो आपका एल्युमिनियम की अगर हमें टर्निंग करनी या मिलिंग करनी हो high speed high speed steel tool के द्वारा जो उसकी कटिंग स्पीड होती है वो लेथ मशीन के लिए अलग रहेगी, मिलिंग के लिए अलग रहेगी। तो इसीलिए इसमें ब्रैकेट में लेथ मशीन लिख दिया गया जिससे आपको कोई डाउट्स ना हो। सो गाइस, एल्युमिनियम की टर्निंग के लिए हाई स्पीड स्टील टूल के लिए कटिंग स्पीड जो रखी जाती है वह 100 मीटर प्रति मिनट रखी जाती है। फ्रेंड, जो आपका कटिंग स्पीड होता है होता है इसको हम समझ लेते हैं कि लेथ मशीन के कटिंग टूल के कटिंग एज द्वारा घूमती हुई जॉब की परिधि सतह से एक मिनट में जितनी धातु काटी जाती उसे लंबाई में यदि मापा जाए तो वह आपका कटिंग स्पीड होता है। और फ्रेंड, कटिंग स्पीड को हम प्रति मिनट या फुट प्रति मिनट में मापते हैं। फॉर एग्जांपल, यदि हमें, यदि फॉर एग्जांपल दो तीन हम बता देते हैं आपको, कटिंग स्पीड जो होता है वो आपके डिफरेंट यानी कि अलग-अलग मेटल्स के लिए अलग-अलग होता है। जैसे अगर हमें हाई स्पीड स्टील टूल्स के द्वारा अगर हमें कटिंग स्पीड करनी हो यानी कि टर्निंग करना हो माइल्ड स्टील के लिए, तो उसकी कटिंग स्पीड कितनी रखी जाएगी ये आप नोट करते चलिएगा, 35 से 50 मीटर प्रति मिनट। और यदि हमें high high speed steel tool के द्वारा यदि ब्रास मेटल की टर्निंग करनी हो तो उसकी कटिंग स्पीड जो रखी जाएगी वह आपकी 50 टू 100 मीटर प्रति मिनट। और यहीं पे अगर हम बात करते हैं ब्रॉन्ज की, तो वह आपकी कटिंग स्पीड रखी जाएगी 35 से 70 मीटर प्रति मिनट। और यदि हम हाई स्पीड स्टील टूल के द्वारा कास्ट आयरन की टर्निंग करते हैं तो उसकी जो कटिंग स्पीड रखी जाएगी वह आपकी 35 से 40 मीटर प्रति मिनट रखी जाती है। आई होप आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में आगे के नए क्वेश्चन के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नो में। गाइज, वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए।